आज हमारे साथ एक पेशन्ट है यूपी आगरा से उन्हीं से बात करेंगे उनको नजले की जो तकलीफ थी 5-6 महिने से उन्होंने अलग-अलग डॉक्टर को दिखाया अराम नहीं मिला हमारे क्लिनिक पे पहुंचे हैं बात करेंगे सबसे पहले अपना नाम बताईए बावना है सर मेरा नाम क्या तकलीफ थी कितने दिन से पांचे महिने से थी मेरे को नजदे की दिखकत थी नजले की तकलीफ थी आपको क्या-क्या लक्षन आ रहे थे नजले के वो चीक्या आती थी सोबैस वे और नाक से पानी गरता था और खांसी आती थी ये दिखकत थी कानों में भी होती जंजनाट सी आपको कभी-कभी सांस लेने में तकलीफ है हाँ जी खांसी होती तब दिक्कत सी लगती तीन चार दिन के बाद फिर खांसी की सीरफ लेनी पड़ती थी उससे थोड़ा फायदा मिलता आपकी जो नाख है वो ब्लोग रहती थी नाख बैने के सा जाती थी पानी सा जड़ता रहता था उसमें से आपकी बीमारी को जैसे आपने हमें बताया ज्यादा टाइम नहीं हुआ करीब 6 महीने के आसपास हुए 6 महीने के दोरान आपने कितने डॉक्टरों को दिखाया और जो आपने मेडिशन वगएरा खाई कि नहीं खाई उससे क दवाई का नाम कोई वो से ट्राजिन वगएरा यह टैबलेट देते थे यही खाती आपको हमारे ट्रीट में क्लिनिक पे आए हुए कितने दिन हुए कितनी शीटिंग लिए आपने कितना ट्रीटमेंट हुए आपको आज चौथा दिन है और उससे मेरे को 99% फायदा है 99% आप कि शीटिंग जो है वो लो मोनिंग ईवेनिंग करके हुए एकुपंचर की कितनी शीटिंग हो गई टोटल मेरे को आठ हो घहाँ आपल आफवार आपने ट्रीटमेंन लिए हैं याँ त्रीटमेंट के दोरान गौली दवाई इंजेक्शन दिया वह आपको नई कुछ निए क को कोई गोली दवाई खानी है ना इंजेक्शन है कुछ नहीं है टीट्मेंट अच्छा लगा ये कुछ नहीं है गोली दवाई बगरा तो ये से ही करते हैं वस अपको कितना relief मिले है total अब भी मिले को 99 परसंट अपकी उमर के आपकी उमर सिर्फ 26 साल है आपकी उमर के बहुत स वो ठीक नहीं हो रहे इतनी बड़ी समस्या भी नहीं है हलंकि इसका इलाज भी नहीं है तो उन लोगों को क्या रिक्मेंट करना चाहेंगे क्या बताना चाहेंगे उनको क्योंकि हर UAPD हर बार दवाई की पिछे भागता है छोटा से छोटा से दर्द हो या वो बड़े से बड़ा दर्द हो हर चीज के लिए दवाया ऐसा नहीं है कि कोई सांस के लिए कि एक डॉक्टर के पास ना जागे किसी योगा कंसल्टनेंट के पास जाए या फिर किसी exercise के लिए फीजियो थ्रेपिश्ट के पास आए या कोई पहली बार होमोपेथी वालों के पास आए या फिर आयूरवेद वालों के पास आए सो में से सो लोगा आज के टाइम में दवाईयों की तरफ भाग रहे हैं दर्द के लिए पेंकिलर चाहिए और अराम के लिए उनको जो भी साट दिया जाता है वो चाहिए खाते हैं तब तक अराम है छोड़ती फिर उस कंडिशन पर ऐसे बहुत सारे पेशन्ट हमारे पास आते हैं उनके लिए क्या संदेश देना चाहेंगे सर यही देना चाहते हूं कि यहां पे आएं सेम टिक लें लेक अपना इलाज करवा है अच्छे से अच्छा है सबसे तो जो लोग कई सालों से बीमारीों में जी रहे हैं उनको एक ब Ladies को लोग करना चाहूँत है अगर आप पांस साल से दभाया खा रहे हैं लगाता और आप ठेक निए तो कि आप छटी साल ठीक हो जाएंगे या आप दे साल से 15 साल से 20 साल से भी खा रहे है। और आप सब की यानि सब थीक भी दिक्niaया बढ़ रही है या स्टेबल बनी हुई है और अप ब्रव unhappy게요 साथ में प्र faltत गा रहे हैं अपके लिए क्ट्वा आ का रहे है और Jどう You room की डाले हैं बुरा असा डाहkad आज के समय में सो में से सो लोग हैं वो स्टिरोड का यूज़ कर रहे हैं पिंकिलर का यूज़ कर रहे हैं तो उसका यूज़ ना करके आप लोग अल्टरनेट थरेपी में आई ये अल्टरनेट थरेपी में बहुत सारी थरेपीज है अयूरवेद भी सक्षम है भारत में होमो officer नहीं बन सकते तो उनको अलग अलग एक कि रेक्षियों में बांटा गया उसी तरहे को अलग अलग ञेशों में कोई नियुरु तरही कोई ही Staийzkir नई ने चांड़ु में Selah हो झाती है और ज़ड से चली जाती है तो बीज़ से चली में थृ कोई भात नहीं तो आप हैं थोड़ा सा मेडिशन से चेछलनेटरएपी की तरह कि पर आएंगे तो आप वस्य है है अपनी बीमारी को सकते हैं और इसे का साथ तो अभी इन मौसम जैसे की ठंडे मौसम है या फिर बर्सात ओरी इन मौसम में जो ठंड बड़ी उससे भी अपना ध्यान रखे और अपनी बीमारी को एक्सराइज से ठीक करने की कोशिज करें ना कि पेन किलर से ठीक करें आपके पास अगर कोई दूसरी थरे पिल लेने का ट पर बढ़ रही है तो उससीज को भी समझने की जूरत है या आपको समझना पड़ेगा धन्याश्य शूर्ण